Hello, good morning, good afternoon, नमस्कार। हम अपना टॉपिक, अगला टॉपिक जो Diffusion का टॉपिक रहता है social change and development in India में, उसको समझते हैं। पहले हम बात कर चुके हैं इवोल्यूशन की। इवोल्यूशन एक ग्रेजुअल प्रोसेस रहता है जिससे सोसाइटीज़ या स्पीशीज़ जो है सिंपल से कम्प्लेक्स फॉर्म की तरफ चेंज होती हैं। सिंपल से कम्प्लेक्स की तरफ एक ट्रांसफ़र रहता है हमेशा, या या, या होमोजेनिटी टू हेटेरोजेनिटी की तरफ जो है इनका चेंज आता है। अगर हम बात करें ऑर्गेनिक इवोल्यूशन की तो एक स्पीशी का, अगर हम बात करें सोशल इवोल्यूशन की तो उसमें हम क्या देख रहे हैं, हम सोशल इवोल्यूशन में क्या देख रहे हैं, चेंज इन सोसाइटीज़, सोसाइटी के रिलेशनशिप्स में, सोसाइटी के स्ट्रक्चर और उसके फंक्शन में कैसे क्या चेंज आता है, वो सिंपलेक्स से, सिंपल से कम्प्लेक्स की तरफ जाता है। लेकिन इवोल्यूशन के कॉन्टेक्स्ट में ये चीज़ जो है वो थोड़ी सी ग्रेजुअल होती है, एकदम एब्रप्ट नहीं होती है, लेकिन ये चेंज विद इन होता है, इसमें कोई भी चीज़ बाहर से नहीं आती है। हर समाज में जो चेंज आता है वो within the system and not from without, ठीक है। हर सोसाइटी के अंदर जो अपना एक कंडीशंस हैं उनसे ही वो जूझ के इवॉल्व होती है सिंपल से कम्प्लेक्स की तरफ। ये Diffusion को ऑल्दो एक्सेप्ट करते हैं कि Diffusion जैसी कोई चीज़ होती है, लेकिन ज़्यादातर जो चीज़ें होती हैं वो इन्वेंट ही होती हैं, वो डिफ्यूज़ नहीं होती हैं, यानी वो ट्रांसफ़र नहीं होती हैं एक समाज से दूसरे समाज में। Diffusion does not necessarily deny evolution, but it certainly interferes in the means of evolutionary scheme. During 20th century, several schools of thought appeared in Britain, America and Germany that claimed to be anti-evolutionists. तो देखिए इस टाइम में ट्वेंटी सेंचुरी में काफ़ी सारे जगहों पे ब्रिटेन में, अमेरिका में, जर्मनी में ऐसे स्कूल ऑफ थॉट जो इमर्ज होते हैं जो ये कहते हैं कि जो एंटी इवोल्यूशनिस्ट हैं, जो इस आइडिया को निगेट करते हैं कि हर एक चीज़ जो है हर समाज में इन्वेंट हुई है और वहीं से वो समाज जो है वो इवॉल्व हुआ है, वहीं से वो समाज जो है एक होमोजेनाइटी से हेट्रोजेनिटी की तरफ या सिंपल से कम्प्लेक्स फॉर्म की तरफ इवॉल्व हुआ है। ठीक है, जो इवोल्यूशनिस्ट कहते हैं कि हर एक समाज में अगर कोई एक सिमिलरिटी हमें दिखती है कि हर समाज में वो चीज़ इवॉल्व हुई है या इन्वेंट हुई है, वो इसलिए क्योंकि there is psychic unity of, क्योंकि लोगों के एक साइकिक यूनिटी होती है, लोगों के सोचने का तरीका जो है वो सेम होता है, इसलिए हर एक समाज में वो चीज़ वैसे ही इन्वेंट होती है। तो इसको वो क्रिटिसाइज़ करते हैं कि ऐसा नहीं है, डिफ्यूजनिस्ट इस चीज़ को नहीं मानते, इसकी क्रिटिकल है। डिफ्यूजनिस्ट इस आइडिया को मानते हैं कि इंसान बेसिकली अनइन्वेंटिव होता है, वो हर चीज़ को इन्वेंट करने की कोशिश नहीं करता है, वो चाहता है कि चीज़ जो कहीं पे इन्वेंट हुई है वो वहीं से उसको इंट्रोड्यूस कर दे। The difference between these two ideas is not always appreciated, but in fact they represent two different process of, ये जो दो हैं हम डिफरेंस, क्योंकि इवोल्यूशन और Diffusion दोनों ही प्रोसेस ऑफ सोशल चेंज हैं, हमें दोनों को समझना होता है। ये though they recognize that diffusion was an undeniable fact, है ना, इवोल्यूशनिस्ट मानते हैं इस चीज़ को कि Diffusion भी चीज़ है, लेकिन जो मैं ऑलरेडी बात कर चुका हूँ आपसे कि वो मानते हैं कि नहीं, समाज में ज़्यादा इन्वेंशन होती है then diffusion. Thus cultural diffusion is the process by which cultural traits Discovered or invented at one place or society are spread directly or indirectly to other societies or places. तो कल्चरल Diffusion ये वो प्रोसेस है जिससे जो कल्चरल ट्रेट्स जो किसी एक समाज में डिस्कवर होते हैं, इन्वेंट होते हैं, वो बाकी समाज में वहाँ से ट्रांसफ़र होते हैं, बाकी प्लेसेस में वहाँ से ट्रांसफ़र होते हैं। अब एग्जैक्ट ओरिजिन जो है किसी भी कल्चरल ट्रेट का हमें नहीं पता लगता है कि एग्जैक्टली ये कहाँ पे ओरिजिन हुआ, लेकिन जो Diffusion है उसको हम ट्रेस कर सकते हैं कि कोई भी हमारे समाज में कुर्ता पजामा कहाँ से है, हमारे समाज में वो जो मुगलाई खाना है वो कहाँ से आया, हमारे समाज में तंदूरी रोटी का या उसका वो वो कल्चर कहाँ से आया। ठीक है, हमें देख सकते हैं कि कहीं अरब से, कहीं बाकी कंट्रीज से, या जो सोसाइटी है जिन लोगों ने रूल किया यहाँ पे, वो अपने साथ जो है वहाँ का कल्चर भी ले आए हैं, तो चीज़ें इंट्रोड्यूस भी हुई हैं। Historically more is known about diffusion than origin of culture. तो ज़्यादातर हमें कल्चर कहाँ से ओरिजिन हुआ इसका उतना पता नहीं होता है, एग्जैक्ट पता नहीं चलता है कि ये चीज़ कहाँ पे इंट्रोड्यूस हुई, क्योंकि हम Diffusion देख सकते हैं कि ये कहाँ से आई है, कहाँ से ट्रांसफ़र हुआ है cultural trait. In history certain societies or places have served as centres from where cultural traits have spread to other parts of the world. है ना, हिस्ट्री में कुछ जगहें जो हैं वो सेंटर्स का काम करी हुई हैं जहाँ से बाकी जो कल्चरल ट्रेट्स हैं वो ट्रांसफ़र हुए हैं बाकी सोसाइटीज़ में, बाकी प्लेसेस में। The centres of cultural diffusion were more progressive societies and had developed rapidly by invention and discoveries. तो इनसे इनसे वो, क्योंकि हर बार आपको, हर बार आपको हर चीज़ ज़ीरो से शुरू करने की ज़रूरत नहीं रहती है। जो एक चीज़ कहीं एक सोसाइटी में डिस्कवर या इन्वेंट हुई है तो आप वहाँ से आगे शुरू कर सकते हैं। जैसे हमेशा बात की जाती है कि अगर आइंस्टाइन जो है वो ज़ीरो शुरू करते हैं, अगर ज़ीरो ही वो डिस्कवर करने बैठ जाते हैं, अगर उनके नंबर जो है, नंबर थ्योरी जो नहीं होती, तो he would have ended up discovering the only number theory, क्योंकि ऑलरेडी उनसे पहले एक काम हो चुका था, समाज ने ऑलरेडी ये काम कर चुके थे, तो वहाँ से आगे निकल के उनने और जो थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी या बाकी थ्योरीज वो दी। और उनको एक बैकग्राउंड वो खुद मान चुके हैं इस चीज़ को कि अगर उन्हें ये समाज, उन्हें ये, उन्हें ये एक, एक हेरिटेज नहीं मिलती तो वो आगे डेवलपमेंट नहीं कर पाते। अब हमने कहा कि कुछ सेंटर्स जो हैं हमेशा हिस्ट्री में देखे गए हैं, तो इजिप्ट जो है वो काफ़ी लोग मानते थे कि सेंचुरीज़ तक इजिप्ट जो है वो एक कल्चरल सेंटर रहा है, जहाँ से जैसे मिस्र कहते थे पहले, तो इजिप्ट जो है ये एक कल्चरल सेंटर रहा है जहाँ से बाकी समाजों में ये कल्चरल ट्रेंड्स जो है वो ट्रांसफ़र हुए हैं। इसी तरीके से रोम जो है ये एक बड़ा कल्चरल सेंटर था, या in Asia Chinese middle kingdom was from early times a dominant cultural centre from where cultural trade spread throughout the Asiatic mainland. जैसे इंडिया से कल्चर ट्रेड्स, बुद्धिज़्म, ये ये डिफ्यूज़ हो बाकी सोसाइटीज़ में। About fourth century B C western Europe became the dominant central cultural theme. At present इस वक्त देखें तो यूनाइटेड स्टेट्स से पूरे दुनिया भर में कल्चरल डिफ्यूज़ हो रहा है। जो इवन टेक्नोलॉजी के जो एलिमेंट्स हैं, आपके आपके अगर सोसाइटी में मोबाइल फ़ोन इंट्रोड्यूस हो रहा है या टेलीविज़न इंट्रोड्यूस हो रहा है या कंप्यूटर्स इंट्रोड्यूस हो रहे हैं या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इंट्रोड्यूस होता है, तो वो ज़रूरी नहीं कि हमने हमने बनाया हो, हमने इन्वेंट किया हो, ठीक है। ये डिफ्यूज़ होती हैं, ये ट्रांसफ़र होती हैं फ्रॉम different societies. It may not, however, be supposed that the centers of cultural diffusion have always been the centers of cultural development. तो ये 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 बात भी आप समझ लें यहाँ पे कि जहाँ पे, जहाँ से कोई सेंटर, जहाँ जिसके हम सेंटर की बात कर रहे हैं, तो सेंटर का ज़रूरी नहीं कि सेंटर में वो चीज़ डेवलप भी हुई है। सेंटर एक मेयर काम कर सकता है Diffusion का या ट्रेडिंग सेंटर का। In some cases they have been mere a trader in culture. देखें कि ये सोसाइटी है जिन्हें हम कल्चरल सेंटर्स कह रहे हैं, काफ़ी सारे इंस्टेंसेस में ऐसा है कि ये सिर्फ ट्रेडर्स हैं, यहाँ से चीज़ें डिफ्यूज़ ज़्यादा हो रही हैं। Thus early Greeks were more traders in culture than originator of culture. In ancient times, when territory of India was extended up to Afghan, Kabul, है ना, जब एक टाइम पे इंडिया जो है अफगानिस्तान तक था, एक अफगानिस्तान तक इंडिया की बाउंड्री थी, तो काबुल उस वक्त एक बड़ा एक इंपॉर्टेंट सेंटर था ट्रेड का, जहाँ मर्चेंट जो है डिफरेंट कंट्रीज़ के मिलते थे और गुड्स एंड सर्विसेज जो है वो एक्सचेंज करते थे वहाँ पे। तो देखिए फैक्टर्स क्या रहते हैं इस प्रोसेस के लिए, Diffusion के लिए फैक्टर्स कुछ ज़रूरी हैं, वो ये हैं कि आपके बीच में रिलेशंस हों, कम्युनिकेशन हो, तभी जाके चीज़ें ट्रांसफ़र होंगी। ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन का सिस्टम होगा है तो चीज़ें ट्रांसफ़र होंगी। Need for and desire for new traits, आप समाज नया नया कुछ चाहता है कि इससे बेहतर कुछ हो, तो वो भी एक डिज़ायर होनी चाहिए समाज में उसको अडाप्ट करने की। कंपटीशन विद ओल्ड ट्रेड्स, आप पुराने ट्रेड्स जो हैं वो थोड़े ऑर्थोडॉक्स हो जाते हैं, थोड़े आउटडेटेड हो जाते हैं, तो नए नई चीज़ें हम इंट्रोड्यूस करते हैं। Respect and recognition of those who bring new traits, आप मान लीजिए आप वो नया समाज आप उसको एक्सेप्ट ही नहीं करते हो, उन लोगों को आप नीच मानते हो, मलेश मानते हो, तो उनका कल्चर अडाप्ट नहीं करोगे जब तक ना आप उनको इक्वल मानोगे, उनको रिस्पेक्ट करोगे। ठीक है, तो स्कूल्स क्या हैं Diffusion के, थॉट्स क्या हैं Diffusion के। Diffusionists have not shown unanimity on the question as to which was the place from where cultural traits reached in other parts of the world. तो एक कोई यूनानिमिटी नहीं है कि सब लोग एक ही चीज़ पे बिलीव करते हैं, इसलिए इसमें तीन स्कूल्स हैं, British school, German school and American school of diffusion. तीन थॉट्स हैं Diffusion पे, एक ब्रिटिश, एक जर्मन और एक अमेरिकन। इन पे बात करते हैं। ब्रिटिश स्कूल, उनमें उसके फॉरवर्ड कौन कौन हैं, ये स्मिथ, पेरी, रिवर्स, ये ब्रिटिश स्कूल ऑफ Diffusion के हैं। जर्मन स्कूल ऑफ Diffusion जिन्होंने शुरू किया, Ratzel, Graebner, Schmidt and American school Franz Boas, Wissler and Kroeber. ये आपको नाम कुछ याद रखने की ज़रूरत होगी कि ये किस स्कूल को कौन फॉलो करता है। Next, British school of diffusion. British school of diffusion, इसको हम कहते हैं पेन इजिप्शियन स्कूल भी। They are designated as extreme diffusionist, इनको एक्सट्रीम डिफ्यूजनिस्ट भी कहते हैं या इजिप्टोलॉजिस्ट भी कहते हैं, क्योंकि इनका मानना यह है कि इजिप्ट ही सेंटर रहा है दुनिया भर में कल्चर का। दुनिया भर में कल्चर जहाँ पे इंट्रोड्यूस हुआ है वो सिर्फ सिर्फ़ और सिर्फ़ इजिप्ट से ही डिफ्यूज़ हुआ है बाकी समाज में। They went on popularising blindly that Egypt was only cultural cradle सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है जो इजिप्ट ही कल्चर क्रैडल रहा है। वहीं पे कल्चर इमर्ज हुआ है और वहीं से पूरी दुनिया में फैला हुआ है। ठीक है, इसके कहे मैंने, इसके फॉलोअर्स कौन कौन थे? इसके श्मिट, ये स्मिथ, पेरी एंड रिवर्स। ठीक है, स्मिथ, पेरी एंड रिवर्स इसके फॉलोअर्स थे। इन्होंने इस, इसको प्रोपोगेट किया था, इस स्कूल ऑफ़ थॉट को। जर्मन स्कूल Diffusion का है, according to German diffusionist development of culture culture takes place not only at a particular place like Egypt but it occurs at several different places at several times. ठीक है, ये इस चीज़ को मानते हैं कि कल्चर जो है वो सिर्फ़ इजिप्ट में उसका ओरिजिन नहीं हुआ है, कल्चर जो है अलग जगहों पे अलग टाइम पे वहाँ पे उसका ओरिजिन हुआ है। ठीक है, this means that different cultural traits and cultures complexes originated independently. और इसका मतलब ये है कि हर एक अलग कल्चर्स जो हैं इंडिपेंडेंटली या फ्रीली जो है वो डेवलप हुए हैं, अलग जो ज़मीन के अलग जगह हैं वहाँ पे अलग टाइम पे अलग किस्म का कल्चर जो है वो डेवलप हुआ है। Thus each cultural trait and complex had a circle or distinct form are, तो इस तरीके से एक कल्चर का एक एक सर्कल रहेगा या एक डिस्ट्रिक्ट रहेगा, ठीक है, वहाँ से माइग्रेट हुआ होगा दूसरे दूसरे सर्कल में, ठीक है। अमेरिकन स्कूल जो Diffusion का है वो बात करता है और उसके फॉलोअर्स कौन कौन हैं, Franz Boas, Clark Wissler, L Kroeber, ये इस स्कूल ऑफ थॉट को मानते हैं। और इनका मानना क्या है कि कल्चर जो है वो डिफ्यूज़ कैसे होता है, कि Diffusion जो है वो इमिटेशन से होता है, ठीक है, या आप बारो करते हो, दो चीज़ें कि Diffusion जो है या आप दूसरे समाज की जो प्रैक्टिसेस हैं, जो कल्चर प्रैक्टिसेस हैं या कल्चर जो मटेरियल कल्चर के एलिमेंट्स हैं उनको आप क्या करते हो, इमिटेट करते हो, ठीक है, जो आपके समाज में Diffusion कॉज करवाता है। या दूसरी बात यह है कि आपको कई बार ये आसान लगता है कि आप किसी और का कल्चर जो है उसको बारो करें। American diffusionist devise methodology which is known as cultural area approach. तो इसलिए इन्होंने एक कल्चरल एरिया अप्रोच को डिवाइस किया है, अमेरिकन Diffusion का जो स्कूल है, ठीक है। They did not analyse cultural diffusion prevalent all over the world at the same time, instead they divided world into different cultural areas. उन्हें दुनिया को ही डिवाइड कर दिया है अलग कल्चरल एरियाज में on the basis of geographical geographical regions different, तो different cultural area, and concluded that cultural groups residing in close geographical areas represent more uniformity than those residing in distant geographical region. अब देखिए कल्चरल एरिया अप्रोच जो पास पास हैं कल्चरल सर्कल्स, कल्चरल एरियाज, ठीक है, तो उनमें ट्रांजिशन के चांसेस ज़्यादा हैं बजाय इसके जो दूर दूर हैं, ठीक है।
उनमें जल्दी जो है वो कल्चरल ट्रांसफ़र हो सकता है। Thus according to them the concept of culture area reveals geographical area of cultural similarity. Conditions की बात करें हम कि कंडीशंस जो हैं वो क्या क्या होनी चाहिए Diffusion होने के लिए, यानी कोई भी एक कल्चरल ट्रेट जो ट्रांसफ़र होता है एक समाज से दूसरे समाज में, तो उसकी कंडीशंस क्या हैं, what are the background, क्या प्लेटफॉर्म कैसा होना चाहिए। Any cultural group will adapt a cultural trait of other group only when it would be meaningful और यूजफुल। वही चीज़ आप किसी एक समाज की लोगे जो आपके लिए मीनिंगफुल होगा, जो आपके लिए यूजफुल होगा, आपके किसी नीड को सर्व करेगा, ठीक है। दूसरी बात, जब उस समाज में वो इंट्रोड्यूस हुआ वो कल्चरल ट्रेट, तो वो ओरिजिनल फॉर्म में नहीं होगा, उसको आप चेंज करोगे, मॉडिफाई करोगे, ठीक है, अपनी नीड्स को सर्व करने के लिए यूज़ करोगे। कई बार थोड़ा एक स्लैंग तरीके से हम यूज़ करते हैं कि जब इंट्रोड्यूस, जब कंप्यूटर इंट्रोड्यूस हुए हमारे समाज में, इंडिया में, तो हमने उससे जन्म पत्रिका बनाना शुरू कर दिया, हमने उसको अपने नीड्स को फुलफिल करने के लिए उसका यूज़ किया, ठीक है। तो कल्चर जो है वो उस, उस तरीके से, उस तरीके से वैसी शक्ल में नहीं रहेगा, ये जब नए समाज में इंट्रोड्यूस होगा तो इसकी शक्ल भी चेंज होगी। Process of diffusion of cultural trait always flows from एक हाई कल्चर से लो कल्चर की तरफ। वो समाज जो अपने आप को डेवलप्ड मानता है, एडवांस्ड मानता है, और उससे ही बाकी सोसाइटी जो हैं वो इमिटेट करती हैं, बारो करती हैं कल्चरल ट्रेट्स को। Process of diffusion में क्रिएट कल्चरल चेंज। अब ये नए समाज में कल्चरल चेंज भी ला सकता है। कोई भी नया कल्चरल एलिमेंट किसी एक समाज में आता है तो उसके साथ साथ आपको, यानी आपको अपना, अपनी हैबिट्स भी डेवलप करनी होती हैं, अपनी हैबिट्स भी चेंज करनी होती हैं, ठीक है। तो एक सोशल चेंज जो है उससे समाज में आ जाता है। There are some obstacles in cultural diffusion such as, हाँ अगर वहाँ पे ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन नहीं है, ठीक है, अगर बीच में कोई ओशन है, रिवर है, माउंटेन है, डेजर्ट है, तो ऐसे समाज आज भी देखें आप, वो सोसाइटीज़, वो विलेजेस जो बिल्कुल कट ऑफ हैं, ठीक है, जिनके बीच में ऐसे माउंटेन्स हैं, डेजर्ट्स हैं, या फिर हिल्स वगैरह या ओशंस हैं, तो वो काफ़ी हद तक उनका कल्चर जो है वो बचा हुआ है, का, काफ़ी हद तक उनका कल्चर जो है वैसे का वैसा है। लेकिन वो जो जहाँ पे ईजी कम्युनिकेशन हो, ईजी ट्रांसपोर्ट हो, वो समाज जो है ज़्यादा चेंज हुआ है। अब कल्चरल जो एक चेंज का जो एक तरीका है Diffusion, इस पर कुछ क्रिटिसिज्म भी है। वो ये कि पहली बात कि ये मानते हैं कि इंसान बेसिकली अनइन्वेंटिव है, ठीक है, ये सही बात नहीं है, क्योंकि इंसान जो है वो इन्वेंशन करता है, जो एक बेसिक एक नेचर है इंसान का कि वो चीज़ों को क्रिएट करता है। It is true that every cultural group borrows more than it invents, but this does not mean that inventions are made only once and at a particular place, and because of this they are labeled as labeled as extreme diffusionists. इस कारण से कि वो मानते हैं कि, कि इन्वेंशन तो होती नहीं है, एक बार हो गई तो हो गई भाई, वो वहाँ से ट्रांसफ़र ही होगी दूसरे समाज में। ये बात सही।
नहीं है। और कुछ लोगों ने कहा कि इजिप्ट ही सेंटर रहा है हमेशा ही कल्चर का, वहीं पे सारे कल्चर का ओरिजिन हुआ है, वहीं से ट्रांसफ़र हुआ है, ये बात भी सही नहीं है। और एक जो एक कल्चर का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट एलिमेंट होता है जो नॉन मटेरियल एस्पेक्ट होता है, जो आपकी सोच होती है, आपकी समझ होती है, ठीक है, आपके हैबिट्स होते हैं, वो इस चीज़ को ये भूल गए हैं कि ये भी एक एलिमेंट है कल्चर का, और इस चीज़ को उन्होंने डिस्कस नहीं किया वाइल डिस्कसिंग Diffusion.